हर हर महादेव। हरि संकीर्तन करते रहे, करवाते रहे और हरि नाम जपते रहे, जपाते रहे। भगवान के भजन का अधिकारी कौन है, किसको बताया गया है? शंकित रहता है मनुष्य, शंका करता है, अधर्मी है, ये उस जाति का है, ये इस जाति का है, अलाना है, ये फलाना है, ढिमका है, ऐसा ऐसा बहुत सारी बातें आती है। तो समझते हैं, आपको बताया गया कि मूल जो स्मृति, मनु स्मृति है, वो भगवत गीता है। वेदों का, महाभारत, भागवत, संपूर्ण जो शास्त्र हैं, कहने के मायने उनका जो निचोड़ है वो भगवत जी में है। तो भगवान श्री कृष्ण ने क्या कहा है, प्रश्न क्या है? भगवान के भजन का अधिकारी कौन है? भाई भजन का अधिकारी कौन है, इस बात को हम जानते हैं, इस बात की हमने जानकारी हासिल करनी, कौन होगा, तो कौन है वो भजन का अधिकारी? बहुत दुरात्मा इंसान है, वो अगर भजन करता है तो भजन करते करते वो धर्मात्मा हो जाएगा। दुखी इंसान है, अगर वो ईश्वर का भजन करता है तो भजन करते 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 उसके दुख नष्ट हो जाते हैं। कोई पापी है बहुत, तो उसके अगर वो भजन करता है, आज से वो भजन करना शुरू करता है तो भजन करते करते उसके पाप नष्ट होते हैं। कोई अशांत है जो बहुत अशांत रहता है, अगर वो ईश्वर का भजन करने लग जाए तो धीरे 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 उसका मन स्थिर होते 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 ऐसा स्थिर हो जाता है, उसका मन शांत होने लग जाता है। शाश्वत शांति ईश्वर के भजन से मिलती है, हमेशा महा आनंद ईश्वर के भजन से मिलता है। लेकिन हमारा प्रश्न क्या है कि इसका अधिकारी कौन है इस भजन का? तो भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं कहा कि हे अर्जुन, सभी जो दुराचारी भी है, पापी है, पुण्यात्मा है, कोई भी है, जो मेरी शरण में आ जाता है वो भजन का अधिकारी है। यानी कि जो शरणागत है, गुरु शरणागत है, ईश्वर की शरणागत है। अब शरणागत है क्या? ऐसा बोलने को तो सभी कहते हैं, रोज कहते हैं महाराज जी हम आपकी शरण में हैं, भगवान हम आपकी शरण में हैं। नहीं, इस बात को हम नहीं मानेंगे। भगवान के शरणागत का तात्पर्य सीधा है, जो ईश्वर ने बातें कही है, चलो गीता जी का उदाहरण देती हूँ। जो भगवान श्री कृष्ण ने गीता में जो आज्ञा दी है मनुष्य को कि ये आचरण करना चाहिए, ये कर्म करने योग्य हैं, तो उन कर्मों को जो करता है और अपने आप को भगवान के निमित्त कर देता है, शरणार्थी हो जाता है कि भगवान मैं तेरे निमित्त, मैं तेरी शरण में हूँ, मैं तेरा अनुचर हूँ, मैं तेरी आज्ञा का पालन करूंगा, हर आज्ञा तेरी पालन करूंगा, वो भगवान के भजन का अधिकारी है जो ऐसी भाव भंगिमा बना लेता है। अर्जुन ने यही तो किया था। जब बात को जानने लगे तो अर्जुन ने क्या किया था कि मुझे सत्य का आभास कराओ, फिर ये क्या है सब। अर्जुन ने हाथ जोड़ लिए, सिर चरणों में रख दिया कि हे प्रभु आप मुझे सत्य का आभास कराओ, मुझे आज्ञा कीजिए, मैं आपका शिष्य हूँ, मैं आपका भगत हूँ, मैं आपकी शरण में हूँ। शरणागत ये होती है, अपने आप को शरणागत करके और परमात्मा की कही हुई बातों को मानना, ये शरणागत है। जो शरणागत है वो ईश्वर के भजन का अधिकारी है। हर हर महादेव।